Good evening to all of you. मैं कौशल गुर्जर Rudraksh Academy में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं जीएस और करंट का बेहतरीन कंटेंट लेके आया हूं। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe करें। इस वीडियो का टारगेट 260 सब्सक्राइबर हैं। आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है और मेरे लिए बेहतरीन कंटेंट लाना ये भी मुश्किल नहीं है। चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। बात की जाए श्रीलंका स्पेशल, इसमें श्रीलंका का डिस्क्राइब होगा पूरा, श्रीलंका के बारे में जानेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। भारत का पड़ोसी समुद्री देश, ये पूछा गया क्वेश्चन है, तो आंसर होता है श्रीलंका है। दक्षिण एशिया में स्थित है, इसकी स्थिति पूछता है, दक्षिण एशिया में स्थित है। एक बार ऐसे भी पूछा गया था, दक्षिण एशिया ऑप्शन में नहीं था तो हिंद महासागर के उत्तरी भाग में यह है, हिंद महासागर के उत्तरी भाग में है, याद रखना। ये पूछा गया क्वेश्चन है। इसका शेप है कैसा है, शेप बोलना तो आकार, इसका आकार नारियल के तरह है। नारियल देखा होगा आपने। एक द्वीप देश है, द्वीप बोलने तो चारों तरफ पानी ही पानी है। ये पूछा गया क्वेश्चन है। श्रीलंका का पुराना नाम सीलोन है। इस प्रकार जैसे मैंने बताया था अगले वीडियो में, बांग्लादेश का पुराना नाम पूर्वी पाकिस्तान है। जापान का ये वीडियो इनके ऊपर, इन देशों के ऊपर मैं बना चुका हूँ। जापान का पुराना नाम निप्पन है। उसी प्रकार भारत का पुराना नाम आर्यव्रत आपने पढ़ा होगा। आप बताएंगे किस देश का पुराना नाम श्याम है, कमेंट बॉक्स में बताएंगे। 1972 में इसका नाम लंका रखा गया, जबकि सम्मान के लिए 1978 में इसमें श्री और जोड़ दिया गया, तो इसका नाम क्या हो गया, श्रीलंका। याद रखना दक्षिण एशिया में स्थित है। यह भी क्वेश्चन पूछ लिया गया है। भारत से श्रीलंका की दूरी 31 किलोमीटर है। श्रीलंका के निवासियों को सिंगली कहा जाता है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। क्या कहा जाता है? सिंगली कहा जाता है। इसी प्रकार एक क्वेश्चन और बनता है कि न्यूजीलैंड के निवासियों को क्या कहा जाता है, तो कहा जाता है माओरी कहा जाता है। ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसमें श्रीलंका का वर्णन मिलता है? तो रामायण आपने देखी होगी, फिलहाल चल भी रही है दूरदर्शन पर। रामायण जो है ये लिखी थी वाल्मीकि जी ने, महर्षि वाल्मीकि जी ने। रामायण पहली पुस्तक है जिसमें श्रीलंका का जिक्र मिलता है।
यहाँ की राजधानी जयवर्धनेपुरा कोट्टे है, कोट्टे है और व्यावसायिक राजधानी जो है वो कोलंबो है। याद रखना, कोलंबो यहाँ का सबसे बड़ा शहर है। ये क्वेश्चन यहाँ से बना है और पूछा भी गया था, ये एसएससी जीडी के पेपर में आया था। श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो ये वॉलीबॉल है और आपने देखा होगा क्रिकेट बहुत अच्छा खेला जाता है श्रीलंका में। यहाँ के प्लेयरों के बारे में भी पूछ लिया जाता है, जैसे प्रसिद्ध फेमस प्लेयर थे सनत जयसूर्या, आपने नाम सुना होगा, तिलक रत्ने दिलशान और महिला जयवर्धने, कुमार संगकारा इत्यादि बहुत हैं। बात की जाए राष्ट्रीय पुष्प क्या है, तो राष्ट्रीय पुष्प यहाँ का लिली है। मुद्रा की बात की जाए तो रुपया है, श्रीलंकाई रुपया, ये याद रखना। राष्ट्रीय पशु यहाँ पे कुछ भी नहीं है। सर्वाधिक हाथियों को बहुत अच्छा कंटेंट मिलता है यहाँ देखने को, हाथियों का, हाथियों की संख्या भी अच्छी है, लेकिन यहाँ पर राष्ट्रीय पशु इस देश का कुछ भी नहीं है। राष्ट्रीय वृक्ष की बात की जाए तो आयरन वुड है, याद रखना। राष्ट्रीय गान क्या है? श्रीलंका माथा है, यहाँ का राष्ट्रीय गान है। इससे पहले मैंने बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान बताया था, अमार सोनार बांग्ला। किसने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का भी राष्ट्रगान जो लिखा है वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। यहाँ का सर्वोच्च पुरस्कार श्रीलंका रत्न। इस प्रकार जैसे भारत का है भारत रत्न, उसी प्रकार यहाँ का सर्वोच्च पुरस्कार जो है श्रीलंका रत्न है। आगे की बात की जाए, यहाँ के राष्ट्रपति तो गोताबाया राजपक्षे हैं और प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे हैं। एक बहुत अच्छी बात बता दूं, गोताबाया राजपक्षे यहाँ के राष्ट्रपति हैं। भारत के कौन है? रामनाथ कोविंद जी। प्रधानमंत्री कौन है? महिंदा राजपक्षे। भारत के कौन है? नरेंद्र दामोदर दास मोदी। गोताबाया राजपक्षे जो हैं ये महिंदा राजपक्षे के छोटे भाई हैं और इतिहास में पहली बार हुआ है कि छोटा भाई राष्ट्रपति है, बड़ा भाई प्रधानमंत्री है। याद रखना, अगर अपना ही कोई बड़ा भाई होता मैं तो भाई राष्ट्रपति का पद वैसे ही दे देता उसको। बात की जाए विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीलंका देश की थी, श्रीमती श्रीमावो भंडारनायके। ये पूछा गया क्वेश्चन है। आप बताएंगे विश्व की पहली महिला राष्ट्रपति अर्जेंटीना से थी, मैंने बता दिया। उनका नाम क्या था ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी महाबेली गंगा है, याद रखना, पूछा गया क्वेश्चन है। जबकि भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है, 25-25 किलोमीटर है।
ये क्वेश्चन बना है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, हिंद महासागर का मोती किसे कहा जाता है? तो आंसर होता है हिंद महासागर का मोती श्रीलंका को कहा जाता है। श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी माउंट पेड्रो है। इसका दूसरा नाम भी है पिथुरा थालागला। ये पूछा गया था, यही आया था ऑप्शन में, कंचनजंगा भी था, ये भी था और गॉडविन ऑस्टिन भी था। याद रखना पिथुरा थालागला है, माउंट पेड्रो भी इसको कहा जाता है। विश्व की कौन सी है? माउंट एवरेस्ट है 8848 मीटर। और भारत की कौन सी है? गॉडविन ऑस्टिन है। अगर अधिकृत क्षेत्रफल पूछता है तो कंचनजंगा आंसर हो जाता है। दूसरा एलिफेंट विलेज कहाँ बना था? तो दूसरा एलिफेंट विलेज जो बना था वो बना था श्रीलंका में। पहला कहाँ बना? तो हम सभी जानते हैं हाथियों का देश किसे कहा जाता है? थाईलैंड को। और थाईलैंड को कहा जाता है तो पहला एलिफेंट विलेज यहीं बना, जबकि तीसरा एलिफेंट विलेज भारत के राजस्थान में बना। मैं बता चुका हूं वीडियो में। एलिफेंटा दर्रा कहाँ है? तो एलिफेंटा दर्रा की बात की जाए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है, ये पूछा गया था रेलवे में, एनटीपीसी में आया हुआ क्वेश्चन है, ये पुराने अनसोल्ड में था। तो एलिफेंटा दर्रा जो है वो श्रीलंका में है, याद रखना। इसको ऐसे भी पूछा गया था एलिफेंटा पास। और भारत का सबसे बड़ा दर्रा जो है, सबसे ऊंचा दर्रा काराकोरम दर्रा है, याद रखना। यहाँ का राष्ट्रीय ध्वज का जो डिजाइन तैयार किया है वो निशांका विजयरत्ने, ये पूछा गया था क्वेश्चन, निशांका विजयरत्ने ने किया है। 2016 एमपी पुलिस देखना आप, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है? ये ग्रुप डी में पूछा गया था। हम्बनटोटा बंदरगाह जो है वो कहाँ है? वो ची वो श्रीलंका में है। लेकिन करंट की बात की जाए, चीन ने इस पर निन्यानवे साल के लिए, 99 ईयर के लिए कब्जा कर लिया है, ले लिया है और यहाँ पे व्यापार कर रहा है चीन अपना। फिर एक फेमस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है मताला राजपक्षे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इसका नाम मताला राजपक्षे श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया। दुनिया का सबसे खाली एयरपोर्ट मताला राजपक्षे ही है और इसके साथ भारत ने साझा किया है मताला राजपक्षे के साथ, याद रखना। हम्बनटोटा बंदरगाह किसने? चीन ने लिया है। कितने वर्ष के लिए? निन्यानवे वर्ष के लिए। अब इतिहास का एक अच्छा क्वेश्चन बता दूं, भारत के प्रसिद्ध शासक थे अशोक। इन्होंने अपने पुत्र महेंद्र को, अपनी पुत्री संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए कहाँ भेजा था? श्रीलंका भेजा था, याद रखना, ये पूछा गया था।
इसलिए सबसे अधिक बौद्ध धर्म के लोग जो मिलते हैं, प्रचार प्रसार इतना बढ़ गया था, तो सबसे अधिक कौन सा धर्म है? बौद्ध धर्म के लोग रहते हैं श्रीलंका में, याद रखना। और बिलपट्टू नेशनल पार्क जो है वो कहाँ है? वो श्रीलंका का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। कौन सा? बिलपट्टू नेशनल पार्क। अब आपने पढ़ा होगा, मैं पढ़ा चुका हूँ इनको, युद्ध अभ्यास हुए थे भारत और श्रीलंका के बीच। तो पहला युद्ध अभ्यास हुआ मित्र शक्ति नाम था इसका। दूसरा हुआ स्लाइनेक्स, ये 2005 से हो रहा है और ये सातवां था स्लाइनेक्स 2019। यहाँ से आप क्लियर कर सकते हो, एस एल मतलब श्रीलंका, I N मतलब इंडिया, ई एक्स मतलब एक्सरसाइज, एक्सरसाइज बोलें तो अभ्यास, और एस एल मतलब श्रीलंका। तो श्रीलंका और भारत के बीच होने वाले युद्ध अभ्यास को स्लाइनेक्स कहा जाता है। ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है और पूछा गया है। पाक जलसंधि किन दो देशों के बीच में है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में है। ये पाक जलसंधि जो है यही भारत को, श्रीलंका को भारत से अलग करती है। इसको पाक स्ट्रेट भी पूछा गया था। मन्नार की खाड़ी किन दो देशों के बीच में है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में है मन्नार की खाड़ी। आपने देखा होगा यही पॉइंट है भारत का, ऐसे एक खाड़ी सी है, नारियल की तरह श्रीलंका लटका हुआ है, यही है मन्नार की खाड़ी बीच में पड़ती है। बात की जाए मन्नार की खाड़ी, यहाँ से मोती निकाले जाते हैं, मोती निकाले जाते हैं, इसीलिए मन्नार की खाड़ी को रत्नदीप कहा जाता है। क्या है? रत्नदीप कहा जाता है। यही आपने मन्नार की खाड़ी देखी होगी, ये नारियल की तरह श्रीलंका लटका हुआ है, ये बीच में मन्नार की खाड़ी है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, आदम का पुल किन दो देशों के बीच में है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में है। वही पुल है जो राम ने बनाया था लंका के लिए, राम की बानर सेना ने बनाया था। इसको हिंदू लोगों ने बोला कि शिव जी का आराधना का पुल है, और मुस्लिम लोगों ने इसे आदम का पुल बताया, याद रखना, इसीलिए इसका नाम आदम का पुल है। 21 अप्रैल 2019 को ईस्टर के अवसर पर श्रीलंका में हमला हुआ था, आतंकी हमला, आपने पढ़ा होगा, गिरजाघर में हुआ था ईस्टर के अवसर पर। 23 अप्रैल को यहाँ आपातकाल लगा दिया, करंट का अच्छा क्वेश्चन है। और इस हमले के तत्काल बाद ये क्वेश्चन पूछे कि श्रीलंका दौरे पर कौन से व्यक्ति गए थे, तो भारत के पीएम मोदी कहाँ गए थे? भारत के पीएम मोदी कहाँ गए थे? श्रीलंका के दौरे पर गए थे। ईस्टर हमले के तुरंत बाद गए थे। श्रीलंका ने अपना सैटेलाइट लॉन्च किया है और इस सैटेलाइट का नाम रावण वन रखा है। याद रखना, रावण वन। ये लॉन्च कहाँ से किया? तो नासा से किया है। नासा कहाँ की अंतरिक्ष एजेंसी है? आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नासा का पूरा नाम भी बताएंगे। बुर्के पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश ये श्रीलंका है, याद रखना। अब बुर्के पर प्रतिबंध क्यों लगा दिया? क्योंकि जो आतंकवादी हमला हुआ था ईस्टर के अवसर पर, उसके बाद तुरंत इसने बुर्के पर प्रतिबंध लगा दिया। हाल ही में 25 जनवरी 2020 को world best feeding trend initiative द्वारा स्तनपान दर पर प्रथम कौन सा देश रहा? तो प्रथम श्रीलंका रहा स्तनपान दर पर। मतलब महिलाएं बच्चों को पालन पोषण में बहुत ही ध्यान देती हैं। इसमें प्रथम रैंकिंग जो रही वो किसकी रही? श्रीलंका की रही। याद रखना, world best feeding trend initiative के द्वारा ये इसने जारी की, इसके द्वारा स्तनपान दर पर प्रथम देश श्रीलंका रहा। दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचे टावर का अनावरण किस देश में हुआ? तो ये भी पूछ लेगा, याद रखना, दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा टावर, तो दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा टावर जो है वो श्रीलंका देश में है और इस टावर का नाम लोटस टावर रखा गया। ये याद रखना, लोटस मतलब कमल, लोटस टावर रखा गया। भारत की सहायता से यहाँ पहला आदर्श गांव का उद्घाटन किया गया, ये रानी दुगामा किया गया। ये स्थान है श्रीलंका का रानी दुगामा, वहाँ पे किया गया। और भारत और श्रीलंका के बीच संधि हुई है, उसके तहत यहाँ 100 आदर्श गांव बनाए जाएंगे। लेकिन पहला आदर्श गांव श्रीलंका में कहाँ? रानी दुगामा। याद रखना। यहाँ के सिंह राजा वन रिजर्व को, ये एक वन रिजर्व है, इस रिजर्व को यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया है। इससे पहले मैंने बताया था सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क था बिलपट्टू था, याद रखना। राष्ट्रीय आय का साधन जो है वो चाय है, सबसे अधिक चाय होती है। और चाय का निर्यातक करने वाला देश, याद रखना, निर्यातक करने वाला प्रथम देश जो है श्रीलंका है। चाय सबसे अधिक कहाँ होती है? चीन में होती है। भारत में सबसे अधिक चाय कहाँ होती है? तो असम में होती है। चाय में कौन सा कौन सा अम्ल होता है? तो आपने, मैंने बहुत बार बता दिया है, चाय में जो होता है थीन होता है। याद रखना, चाय निर्यातक करने वाला देश।
तेरह फरवरी 2020 को भारत के, भारत ने एक INS Jamuna, INS Indian naval service, ये शिप है इंडियन नेवी का, जमुना को जल राशि जल राशि सर्वेक्षण के लिए तैनात किया गया है। कहाँ किया गया है? श्रीलंका में। याद रखना, श्रीलंका के तट पर इसको तैनात किया गया है। एमसीसी के पहले गैर ब्रिटिश अध्यक्ष जो बने हैं वो कौन बने हैं? तो एमसीसी का full form Marylebone cricket control है, याद रखना, क्रिकेट क्लब। इसका मुख्यालय जो है एमसीसी, याद रखना, इसका full form Marylebone cricket club. इसके पहले गैर ब्रिटिश अध्यक्ष कुमार संगकारा, ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? श्रीलंका के खिलाड़ी हैं। बहुत अच्छे प्लेयर हैं, विकेट कीपिंग भी करते हैं और इनको अध्यक्ष बनाया गया है। इसका मुख्यालय कहीं पूछता है तो लंदन में इसका मुख्यालय है, याद रखना। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है। श्रीलंका के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? तो श्रीलंका के घास के मैदान को पटाना कहा जाता है। यहाँ का आतंकवादी संगठन जो है वो लिट्टे नाम है इस संगठन का। लिट्टे का पूरा नाम liberation L four tigers T four T four Tamil E four Eelam. Litte का पूरा नाम है liberation tigers of Tamil Eelam. यहाँ की एयरलाइंस जो है वो एयर लंका यहाँ की एयरलाइंस है।
नहीं है
एयर इंडिया जिस प्रकार भारत की है उसी प्रकार इंडोनेशिया की गरुड़ है, याद रखना, ये पूछे गए क्वेश्चन है। प्रसिद्ध उत्सव जो मनाया जाता है सिन्हला मनाया जाता है। यहाँ का आतंकवादी जो संगठन है लिट्टे, एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। इसी आतंकवादी संगठन ने भारत के युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या की थी, हत्या की थी और ये हत्या कहाँ हुई थी?
बाप लगा के नहीं है मंगू जमाने।
पेरम्बूर में आतंकवादी हमला हुआ था पेरम्बूर, जहाँ रेल कोच फैक्ट्री है। तो याद रखना लिट्टे आतंकवादी संगठन कहाँ का है? ये श्रीलंका का है। प्रसिद्ध उत्सव सिन्हाला है। हम हैं Rudraksh Academy, कलम से क्रांति। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे थे, उसके जवाब दिए थे महेंद्र कुशवाहा जी ने, प्रियंका साहू ने, अनिल जी बोल रहे हैं गजब भैया जी, और लव प्रताप गुर्जर का भी कमेंट बहुत प्यारा आया। Thank you Love Pratap ji, thank you to all of you, stay home.